तो ये है हमारे पास गीगाबाइट की तरफ से आने वाला G T X sixteen sixty super. चलिए देखते हैं कैसा आपको ये graphic card देखने को मिल जाता है और इसकी क्या-क्या स्पेसिफिकेशंस आपको देखने को मिलती है। तो चलिए सबसे पहले इस बॉक्स का ओवरव्यू देख लेते हैं और देख लेते हैं क्या-क्या आपको इस बॉक्स में मिलता है और कैसा ये graphic card की बिल्ड क्वालिटी है। तो उसके बाद हम लोग इसकी बात करेंगे स्पेसिफिकेशंस की। तो कुछ इस तरह का बॉक्स आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पे गीगाबाइट की ब्रांडिंग देखने को मिलती है। यहाँ पे आपको लिखा हुआ मिल जाता है जेनफोर्स जी टी एक्स और ये एनवीडिया की तरफ से आने वाला कार्ड है। और जैसा कि आप यहाँ पे देख ही सकते हैं 1660 सुपर लिखा हुआ मिल जाता है। ये आपको 1660 से ऊपर और 1660 Ti से नीचे मीडियम में बीच में मिल जाता है। ये नया ही लॉन्च है। 1660 से अगर आप कंपेयर करते हैं या फिर 1660 Ti से करते हैं तो इस वीडियो में जो graphic card आपको दिख रहा है ये गीगाबाइट की तरफ से आने वाला है, जो कि आपको ओवरक्लॉकेबल है सिक्स जीबी रैम पे। यहाँ पे आपको सिक्स जीबी रैम देखने को भी मिल जाता है। इसमें आपको विंड फोर्स टेक्नोलॉजी भी देखने को मिलती है और ये ओवरक्लॉकेबल एडिशन है। और रही बात इससे कुछ फीचर्स की, तो आप यहाँ पे देख ही सकते हैं इसमें ट्यूनिंग शेडर्स दिए गए हैं। यहाँ पे आपको डी डी आर सिक्स की मेमोरी देखने को मिल जाती है, डायरेक्ट एक्स ट्वेल्व का सपोर्ट और एनसिल। तो चलिए सबसे पहले इसे साइड में देखते हैं क्या आपको देखने को मिलता है। तो यहाँ पे आपको गीगाबाइट की ब्रांडिंग है और यहाँ पे आपको लिखा हुआ मिल जाता है टू एक्स फैन। इसमें आपको दो फैन देखने को मिल जाता है। इस graphic card में आपको सिक्स जीबी की रैम देखने को मिलती है जो कि D D R six RAM है। तो आप देख ही रहेंगे इसके बैक साइड पे कुछ ज्यादा आपको स्टिकर देखने को मिल जाता है, क्योंकि मैं इसे ऑनलाइन मंगाया था तो ऑनलाइन वाले इस पे कुछ स्टिकर स्टिकर चिपका देते हैं ताकि ये सही इंसान के पास डिलीवर हो पाए। उनके तरफ से भी ये सही है, लेकिन उन्होंने मेरे बॉक्स को बर्बाद कर दिया। लेकिन कोई बात नहीं, जो कुछ भी दिख रहा है मैं उसी पे आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। यहाँ पे आप देख ही सकते हैं इसके फैंस की क्वालिटी को किस तरह से ये वर्क करने वाला है। और यहाँ पे आपको जीपीयू देखने को मिलेगा और इसमें आपको हीट पाइप भी देखने को मिलता है जो कि डायरेक्ट टच रहता है आपके जीपीयू से, जिससे कि आपको बहुत ही अच्छी कूलिंग मिलने वाली है। और इसमें आपको नाइनटी एम एम का यूनिक ब्लेड फैन देखने को मिल जाता है। अब बात करते हैं इसके पोर्ट्स की, तो आप यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें फोर पोर्ट्स देखने को मिल जाता है। इसमें से तीन डिस्प्ले पोर्ट है और एक एचडीएमआई पोर्ट है। तो चलिए अब चलते हैं इसके मिनिमम रिक्वायरमेंट पे। तो देख सकते हैं आप इसके बॉक्स ही पे मेंशन किया गया है इसका मिनिमम रिक्वायरमेंट क्या क्या है। इसमें आपको पीसीआई एक्स सेशन की यूज होगी और सबसे बड़ा कंफ्यूजन तो यहाँ पे ये रहता है कि इसके लिए आपको पावर सप्लाई कितना चाहिए। तो इसमें यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया गया है कि आपको इसमें 450 वाट से ऊपर की पावर सप्लाई चाहिए, 450 या फिर 450 से ऊपर। और इसमें मिनिमम रिक्वायरमेंट आपको हार्ड डिस्क स्पेस के लिए वन पॉइंट फाइव जीबी की है और eight GB system memory RAM चाहिए और रिक्वायरमेंट ये करता है sixteen GB. One eight pin supplementary power connector भी आपको चाहिए। अगर आपके पावर सप्लाई में ऐसा कुछ नहीं है तो आप इसी अकॉर्डिंग अपना पावर सप्लाई भी बाय करें। आपको इसमें पीछे की ओर एक प्रोटेक्शन के लिए बैक प्लेट भी देखने को मिल जाता है। तो ये तो इसके बॉक्स पे सारी बातें हैं। अब चलिए इसे रियल टाइम में देख लेते हैं इसे अनबॉक्स करके कि ये कैसा आपको देखने को मिलता है। तो आप देख ही सकते हैं ये कुछ इस तरह का पैकेजिंग में आता है। इसकी पैकेजिंग बहुत ही अच्छी मुझे लगी और इसका जो ये प्रोटेक्शन के लिए दिया गया बहुत ही अच्छे से दिया गया। तो चलिए इसे बाहर निकाल लेते हैं और इसमें आपको एक डीवीडी देखने को मिल जाती है और एक क्विक गाइड।
तो बात करते हैं इसकी बिल्ड क्वालिटी की, तो बिल्ड क्वालिटी इसकी बहुत ही ज़्यादा अच्छी देखने को मिल जाती है। इसके पीछे का जो ये शील्ड प्रोवाइड किया गया जिसमें कि आपको गीगाबाइट की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है, ये भी बहुत ही अच्छा आपको देखने को मिल रहा है। ये नहीं कि ये बहुत ही कमजोर क्वालिटी का होगा, ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा देखने को मिल रहा है। वैसे भी गीगाबाइट की क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा अच्छी देखने को मिल जाती है। रही बात इसके फैन की, तो आप फैन देख सकते हैं कितना स्मूथ इसमें फैन देखने को मिल जाता है। और इसमें आपको देख सकते हैं इसकी अंदर की बिल्ड क्वालिटी भी बहुत ही अच्छी देखने को मिल रही है। जैसा कि मैं देख रहा हूँ कि इसमें हीट सिंक बहुत ही अच्छा दिया गया, तो यानी कि ये बहुत ही अच्छे से कूल रखेगा आपकी जीपीयू को और आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। जैसा कि बॉक्स पे मेंशन था एट पिन, तो यहाँ पे आपको एट पिन देखने को मिल रहा है। अगर बैक साइड की बात किया जाए तो बैक साइड पे भी आप देख सकते हैं आपको यहाँ पे बहुत सारे कनेक्शन देखने को मिल रहे हैं। यहाँ पे डिस्प्ले पोर्ट, ये भी डिस्प्ले पोर्ट, ये आपको एचडीएमआई और ये डिस्प्ले पोर्ट। पीछे आप देख सकते हैं इसके पोर्ट्स, इसमें आपको कुछ रबड़ के प्रोटेक्शन दिए गए हैं। तो मैं इसे बाहर निकाल के आपको दिखला देता हूँ। तो ये आप देख सकते हैं आपको यहाँ पे दो डिस्प्ले पोर्ट, एक एचडीएमआई पोर्ट और एक और डिस्प्ले पोर्ट। आपको यहाँ पे भी एक प्रोटेक्शन देखने को मिल जाता है, तो इसे मैं बाहर निकाल के आपको दिखला दूं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको PCI X sixteen देखने को मिल रहा है। तो मैं वापस से इसके प्रोटेक्शन को लगा देता हूँ। अगर आप इसको gaming परफॉर्मेंस के लिए खरीदना चाहते हैं तो ये उसके लिए भी बहुत ही ज्यादा बेस्ट है। अगर मैं इसका एवरेज एफपीएस की बात करूँ तो आपको 100 मिल जाता है, लेकिन किसी किसी गेम में ये थोड़ा डाउन हो जाता है। लेकिन अगर आप बात करें मिनिमम, तो मिनिमम आपको 80 प्लस ही मिलेगा। तो आप gaming के लिए भी इसे यूज कर सकते हैं। अगर आप वीडियो एडिटिंग करते हैं तो उसके लिए भी आप इसे यूज कर सकते हैं। इस graphic card से आप 4K editing आराम से कर सकते हैं, कोई भी बिना परेशानी के। ये दोनों के लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। इसकी कोर क्लॉक की बात करें तो इसमें आपको 1830 मेगाहर्ट्ज देखने को मिल जाता है। रही बात अब इसके रेजोल्यूशन की, तो ये graphic card कितने डिस्प्ले रेजोल्यूशन को सपोर्ट करता है, तो ये graphic card आपको 3840 इंटू 2160 डिस्प्ले रेजोल्यूशन देखने को मिलता है। जैसा कि ये graphic card ओवरक्लॉक को सपोर्ट करता है, तो आप इसे ओवरक्लॉक कर देंगे तो इसकी परफॉर्मेंस और भी ज्यादा बूस्ट हो जाएगी। मैं ये इसलिए बताया क्योंकि बहुत लोगों को कंफ्यूजन रहता है कि graphic card ओवरक्लॉकेबल है या नहीं, तो ये ऑफकोर्स ओवरक्लॉकेबल है, तो आप इसे आराम से ओवरक्लॉक कर सकते हैं। तो ये है हमारा graphic card जो कि बहुत ही अच्छे क्वालिटी में आपको देखने को मिल रहा है। अगर आप इसकी प्राइस देखना चाहते हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक देखने को मिल जाएगा, वहां से चेकआउट कर सकते हैं। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thank you, thank you for watching.